हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने IQOO 9 Android mobile phone में आप जो है touch vibration सेटिंग को अपना इनेबल कैसे कर सकते हैं, यानी कि ऑन कैसे कर सकते हैं, और ये touch vibration सेटिंग जो है इनेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करेगी, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन में सेटिंग पेज को ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज को ओपन कर लीजिए अपने मोबाइल फ़ोन में। सेटिंग पेज में आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इसे आपको सिलेक्ट करना है। इसके अगले पेज में आपको नीचे आना है, यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा नीचे touch vibration का। touch vibration इस ऑप्शन के ठीक सामने आपको ये बटन दिया हुआ है, इस बटन को आपको टैप करना है तो ये बटन आपका ब्लू कलर में इस तरीके से ऑन हो जाएगा, यानी कि आपकी touch vibration सेटिंग इस तरीके से इनेबल हो जाएगी। अब ये touch vibration सेटिंग जो है इनेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करेगी ये मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, आपने अगर अपने मोबाइल फ़ोन में कोई सा भी पेज ओपन कर रखा है या फिर किसी भी ऐप को आपने ओपन कर रखा है, अगर आप उसमें जो है किसी भी ऑप्शन या किसी भी बटन को अगर आप टच करेंगे तो आपका मोबाइल फ़ोन जो है ना वाइब्रेट करेगा, ठीक है, हल्का सा वाइब्रेट करेगा। तो ये touch vibration सेटिंग जो है इनेबल करने के बाद ये सेटिंग कुछ इस तरीके से काम करेगी आपके मोबाइल फ़ोन में। अब मैं आपको ये touch vibration सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका भी बता देता हूँ आपके मोबाइल फ़ोन में। इसके लिए आपको करना क्या होगा, ये जो आपके मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज है इसे आपको फिर से ओपन करना है स्टार्टिंग से, ठीक है। सेटिंग पेज को फिर से ओपन कर लीजिए अपने मोबाइल फ़ोन में। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये ऑप्शन मिलेगा सर्च आइकन का, इसे आपको सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको सर्च बार में सेटिंग का नेम आपको टाइप करना है touch vibration, ठीक है। जो सेटिंग का नेम है आप यहाँ पर टाइप कीजिए इस तरीके से, तो आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन शो हो जाएगा touch vibration. यहाँ पर आपको एक बात का और ध्यान रखना है कि जब भी आप सर्च बार में सेटिंग का नेम आप टाइप करेंगे तो यहाँ पर आपको स्पेलिंग मिस्टेक नहीं करनी है। अगर आप यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक करेंगे तो आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन दिखाई नहीं देगा, इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो चलिए वीडियो को आगे कंटिन्यू कर लेते हैं। जब ये ऑप्शन नीचे की साइड शो हो जाता है तो इसे आपको सिलेक्ट करना है। इससे क्या होता है, आपका मोबाइल फ़ोन आपको डायरेक्टली इस सेटिंग में आपको लेकर आ जाता है और इस सेटिंग को हाईलाइट करता है। तो ये मैंने आपको एक शॉर्टकट तरीका भी बता दिया है इस सेटिंग को ढूंढने का आपके मोबाइल फ़ोन में।